Hey guys, I am Vasudev और आप देख रहे हैं MIX WITH Vasudev. तो जैसे कि आप लोग देख सकते हैं, आज का जो सेटअप है वो थोड़ा सा डिफरेंट है, थोड़ा सा अलग है बाकी वीडियोस से। और उसका सिंपल सा रीजन ये है, जितने लोगों को याद होगा कि जब मैंने अपनी हार्डवेयर चैनल स्ट्रिप की अनबॉक्सिंग की थी तो उस वीडियो में मैंने बोला था कि मैं हार्डवेयर के ऊपर एक सीरीज लाऊंगा, हार्डवेयर के ऊपर वीडियोस लाऊंगा। तो फाइनली लगभग एक डेढ़ महीने के बाद कहीं ना कहीं मेरे में वो कॉन्फिडेंस आया है यूज करने का, बिकॉज लास्ट एक डेढ़ महीने में मैंने लगभग पंद्रह से बीस गानों पे उसको अप्लाई किया है, चाहे वो वोकल्स हो, चाहे वो ड्रम्स हो, चाहे वो मास्टरिंग हो। तो कहीं ना कहीं मुझे वो हार्डवेयर की जो अंडरस्टैंडिंग है, नॉट जस्ट वो डेवलप हुई, बल्कि राउटिंग से related, पैचिंग से related, signal flow से related काफी सारी चीजें क्लियर हुई। So that is one of the reasons मैंने ये सेटअप चुना इस वीडियो के लिए, बिकॉज कहीं ना कहीं ये जो टॉपिक है इस पे मैं एक सीरीज ऑफ वीडियो बनाने का सोच रहा हूं। तो ये जो पार्ट वन होगा, इस पार्ट वन में हम लोग Signal Flow समझने वाले हैं, हम लोग थ्योरेटिकल बातें करने वाले हैं, बिकॉज अल्टीमेटली मैं आप लोगों को वो हार्डवेयर दिखा के, नॉब्स घुमा के ये चीज नहीं बताना चाहता था कि EQ है इससे ये होता है, ये कंप्रेसर है इससे ये होता है। आई वांटेड कि आप लोगों को अंदर से बाहर तक वो कॉन्सेप्ट समझ आए, आप लोगों को समझ आए कि हार्डवेयर को कनेक्ट कैसे किया जाता है, हार्डवेयर को लगाने के लिए रिक्वायरमेंट्स क्या होती है, ऑडियो इंटरफेस में कितने इनपुट आउटपुट चाहिए, Signal Flow कैसे होता है, हार्डवेयर को मिक्सिंग के वक्त कैसे यूज करते हैं और रिकॉर्डिंग के वक्त कैसे यूज करते हैं, etcetera. So that is why आज की वीडियो में हम लोग थ्योरी डिस्कस करने वाले हैं, लेकिन ट्रस्ट मी ये एक बहुत ही इंटरेस्टिंग थ्योरी होने वाली है एंड ये आपके काफी सारे डाउट्स क्लियर करने वाली है हार्डवेयर सेटअप से related. तो सबसे पहले हम लोग एक बेसिक Signal Flow की बात करते हैं, लेकिन ये जो Signal Flow है इसको मैं होम स्टूडियोज के बेसिस पे बताऊंगा आपको सबसे पहले, और उसके बाद हम लोग एक स्टेप एडवांस जाएंगे, हम लोग प्रोफेशनल स्टूडियोज की भी बात करेंगे कि हमारे होम सेटअप में और प्रोफेशनल स्टूडियोज में क्या डिफरेंस होता है। तो उसके लिए सबसे पहले हम लोग समझते हैं Signal Flow होम स्टूडियोज के लिए। तो Signal Flow को समझने के लिए बहुत सिंपल सी चीज हमें देखनी है। जो हम इस वक्त बात कर रहे हैं, जो मैं इस वक्त बोल रहा हूं, ये सॉर्ट ऑफ मेरा आउटपुट है। तो हम लोग सबसे पहले क्या करते हैं, यहां पे मैं लिख देता हूं you which is basically us, ये हम लोग हैं, और जो भी हम लोग साउंड आगे भेजते हैं ये हमारा आउटपुट, यानी कि जो हमारी आवाज है वो आगे जा रही है और वो किस में जाती है, वो जाती है एक माइक्रोफोन में। तो कहीं ना कहीं कैन आई से कि जो मेरा आउटपुट है वो मेरे माइक्रोफोन के इनपुट में जाएगा। बिल्कुल जाहिर सी बात है कि माइक्रोफोन वही चीज लेगा जो आप उसको देंगे, चाहे वो आप बात कर रहे हैं, चाहे वो अकूस्टिक गिटार बजा रहे हैं, चाहे आप कोई भी साउंड उसको दे रहे हैं। उसके बाद जो आपके माइक का आउटपुट है, क्योंकि अल्टीमेटली माइक को साउंड आगे भी पास करनी होती है, तो जो माइक का आउटपुट है वो जाता है आपके ऑडियो इंटरफेस के इनपुट में। यानी कि आसान भाषा में मेरा जो सिग्नल माइक में गया, अब वो माइक उसको ऑडियो इंटरफेस में भेजता है, और हम सबको पता है कि ऑडियो इंटरफेस में जाने के बाद वो कहां पे जाता है, हमारे डीएडब्ल्यू में। यानी कि जो हमारे ऑडियो इंटरफेस का आउटपुट है वो किसके इनपुट में जाता है? डीएडब्ल्यू के। अब यहाँ पे एक इंटरेस्टिंग चीज हम लोगों को समझनी है, because I am pretty sure आप लोग रियलाइज कर पा रहे होंगे कि इस साइकिल में डीएडब्ल्यू के इनपुट के बाद डीएडब्ल्यू का जो आउटपुट है, जो भी हम प्रोसेसिंग करते हैं, जाहिर सी बात है उसका आउटपुट वापस आपके साउंड कार्ड में, ऑडियो इंटरफेस में जाएगा और इन टर्न वो स्पीकर से वापस बाहर आएगी साउंड। लेकिन यहाँ पे हम लोगों को हार्डवेयर का Signal Flow समझना है, इसीलिए ये एक बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज है जो आप लोगों को रियलाइज करनी होगी, और वो ये है कि ये जो हमारा ऑडियो इंटरफेस है इसका जो आउटपुट है, इसका आउटपुट हम लोग डीएडब्ल्यू की जगह कहां पे भेजेंगे? इसका आउटपुट हम लोग भेजेंगे डीएडब्ल्यू की जगह अपने हार्डवेयर के इनपुट में। यानी आसान भाषा में मान लेते हैं कि ये मेरा एसएसएल फ्यूजन है, ये मेरा एसएसएल फ्यूजन हार्डवेयर है। तो बेसिकली इसको हमें प्रोसेस किस पे करना है? जो हमारी साउंड कैप्चर हुई थी, जो हमारी साउंड डीएडब्ल्यू में गई थी उस पे। तो इसी रीजन की वजह से जो हमारे साउंड कार्ड से आउटपुट आएगा वो किसके इनपुट में जाएगा? वो आपके हार्डवेयर के इनपुट में जाएगा। और ऑब्वियस सी बात है कि जो हमारे हार्डवेयर का आउटपुट है, जो हमारे हार्डवेयर की साउंड है, हम चाहते हैं कि वो हमें वापस सुनाई दे, और सुनाई देने के लिए उसको किससे पास करना पड़ेगा? आपके ऑडियो इंटरफेस से। तो इसीलिए ये जो हार्डवेयर है, अब हार्डवेयर का जो आउटपुट है वो किसके इनपुट में जाएगा? ये जाएगा वापस आपके साउंड कार्ड के इनपुट में। एंड अल्टीमेटली जो आपके साउंड कार्ड का आउटपुट है, जो आपका साउंड कार्ड है उसका आउट है, वो किसके इनपुट में जाएगा? आपके मॉनिटर्स में। यानी आसान भाषा में जो आपके स्पीकर्स हैं, जो आपके मॉनिटर्स हैं, उसमें आपका ऑडियो इंटरफेस साउंड भेजता है, और जो मॉनिटर्स हैं वो अल्टीमेटली अपना आउटपुट कहां पे भेजते हैं? हमारे इनपुट में, जो कि हमारा कान है। तो ये एक बहुत ही सिंपल सा Signal Flow है। अगर हम एक बार और इसको रिकॉल करें तो सिंपली हमारी जो आवाज है वो सबसे पहले हमारे माइक में जाती है, फिर हमारे माइक से जो साउंड जाती है वो जाती है हमारे साउंड कार्ड में, हमारे साउंड कार्ड से वो ट्रैवल करती है हार्डवेयर में, हार्डवेयर से वापस वो आती है साउंड कार्ड में, साउंड कार्ड से मॉनिटर्स में, और अल्टीमेटली वो हमें वापस सुनाई देती है हमारे मॉनिटर्स के थ्रू, हमारे कान के थ्रू। अब अगर यहीं पे हम लोग एक बेसिक होम स्टूडियो की बात कर ही रहे हैं, तो अगर हम हार्डवेयर की बात करें कि इस हार्डवेयर को कनेक्ट करने के लिए हमें किन किन चीजों की रिक्वायरमेंट है, तो ये बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज है, और वो सिंपली ये है, अगर आप लोग ध्यान से देखें तो आपके ऑडियो इंटरफेस का आउटपुट जा रहा है आपके हार्डवेयर के इनपुट में। यानी कहीं ना कहीं क्या मैं ये कह सकता हूं कि मेरा जो हार्डवेयर है वो मेरे साउंड कार्ड का आउटपुट लेगा एक तो, और सेकंड चीज जो मेरी हार्डवेयर से प्रोसेस की हुई साउंड है उसको वापस मेरे साउंड कार्ड में, ऑडियो इंटरफेस में भेजने के लिए मुझे उसका एक इनपुट भी चाहिए होगा। यानी कि आसान भाषा में हम लोग ये कह सकते हैं कि हमारा जो हार्डवेयर है उसको मिनिमम एक आउटपुट चाहिए आपके साउंड कार्ड का, इंटरफेस का, और मिनिमम एक इनपुट चाहिए आपके अगेन ऑडियो इंटरफेस का। लेकिन ये केस सिर्फ तभी होता है जब आपका जो हार्डवेयर है ये है मोनो।
द मोमेंट आपका हार्डवेयर स्टीरियो हो जाता है, जैसे अगेन मेरा जो एसएसएल फ्यूजन है वो एक स्टीरियो हार्डवेयर है, यानी कि उसकी जो प्रोसेसिंग है वो मैं अपनी मिक्स बस पे, स्टीरियो ट्रैक्स पे, मास्टर पे, हर जगह कर सकता हूं। तो क्योंकि वो स्टीरियो है, स्टीरियो की वजह से क्या हुआ, वो एक एक्स्ट्रा आउटपुट और एक एक्स्ट्रा इनपुट भी लेता है। यानी आसान भाषा में मेरे को अपने हार्डवेयर को कनेक्ट करने के लिए ऑडियो इंटरफेस के दो इनपुट्स और दो आउटपुट्स को सैक्रिफाइस करना पड़ा। तो अगर हम लोग इस कैलकुलेशन के हिसाब से जाए तो कम से कम क्या मैं बोल सकता हूं कि हमें ऑडियो इंटरफेस में दो इनपुट और दो आउटपुट चाहिए अगर हमें अपने स्टीरियो हार्डवेयर को कनेक्ट करना है अपने सिस्टम के साथ। और यहीं पे एक इंटरेस्टिंग बात ये आती है कि कहीं आप लोग सोच रहे हो कि हम लोग फोकसराइट का टू आई टू ले ले या मिनी फ्यूज टू ले ले और सिंपली हम लोग उससे अपने हार्डवेयर को कनेक्ट करें। लेकिन एक चीज हमेशा याद रखो कि जो भी आप साउंड पे प्रोसेसिंग कर रहे हैं, जो भी आप साउंड को मैनिपुलेट कर रहे हैं, उसको सुनने के लिए, उसको अपने मॉनिटर से कनेक्ट करने के लिए भी तो आपको दो आउटपुट तो चाहिए ही। यानी कि कम से कम हमें दो आउटपुट्स अपने मॉनिटर्स के लिए भी चाहिए। एट द सेम टाइम हमें कम से कम दो इनपुट्स अपने माइक, गिटार, इंस्ट्रूमेंट कनेक्शन के लिए भी चाहिए। So that is the reason अगर आप लोगों को एक Analog Hardware को कनेक्ट करना है अपने सिस्टम के साथ, अपने सेटअप में जोड़ना है, तो आपको एक ऐसा साउंड कार्ड चाहिए जिसमें कम से कम चार इनपुट और चार आउटपुट हो, ताकि आप लोग उसको आराम से कनेक्ट कर पाए बिना अपना you know signal flow को डिस्टर्ब करे, बिना ये चिंता करे कि हम लोग रिकॉर्डिंग कैसे करेंगे अगर हमने हार्डवेयर को कनेक्ट कर दिया तो। सो आई होप आप लोगों को समझ आया हो बेसिक Signal Flow के बारे में, आप लोगों को ये चीज समझ में आई हो कि कैसे हार्डवेयर कनेक्ट होता है, कैसे वो हमारी सिग्नल चेन में आता है, कैसे हम लोग उसको अपने होम स्टूडियोज में यूज कर सकते हैं। अब अगर हम लोग एक स्टेप एडवांस जाए, अब अगर हम लोग प्रोफेशनल स्टूडियोज की बात करें कि वहां पे क्या डिफरेंस होता है होम स्टूडियोज से, तो उसको समझने के लिए मैं Signal Flow को दोबारा ड्रॉ करूंगा, लेकिन कुछ चेंजेस के साथ। राइट, तो अगेन अगर हम लोग उसी Signal Flow की बात करें, मैं अगर इसको बहुत सिंपल टर्म्स में ड्रॉ करूं तो यहां पे अगेन हम लोग आ जाते हैं विच इज अस, और हमारी जो आवाज है यानी हमारा जो आउटपुट है वो किसके इनपुट में जाएगा, ये जाएगा सिंपली माइक के इनपुट में। अब यहां पे ट्विस्ट क्या आता है, जो आपका माइक का आउटपुट है वो पहले कहां पे जा रहा था, वो पहले जा रहा था आपके ऑडियो इंटरफेस के इनपुट में। लेकिन जो प्रोफेशनल सेटअप्स होते हैं वो एक साउंड कार्ड रेयरली यूज करते हैं, एक ऑडियो इंटरफेस रेयरली यूज करते हैं, रादर उसकी जगह वो लोग प्रीएम्प्स अलग और कन्वर्टर्स को अलग यूज करते हैं। उसका रीजन मैं अभी आप लोगों को समझाता हूं। सबसे पहले ये देखते हैं कि ये जो माइक है इस बार वो इनपुट किसमें हो रहा है, इस बार उसका जो इनपुट है that is going into the preamp, यानी कि आसान भाषा में वो प्री एम्पलीफायर में जा रहा है। और ये जो प्री एम्प है इसको आप लोग हार्डवेयर से भी रिलेट कर सकते हैं, because I am pretty sure आप लोग रियलाइज कर रहे होंगे कि जो पिछला हमने Signal Flow डिस्कस किया था उसमें हमने हार्डवेयर को मिक्स पॉइंट ऑफ व्यू से डिस्कस किया था कि हम रिकॉर्डेड सिग्नल को कैसे प्रोसेस कर सकते हैं, रिकॉर्डेड जो सिग्नल है उस पर अपने हार्डवेयर को कैसे अप्लाई कर सकते हैं। वेराज यहाँ पे प्री एम्प लिखने का पॉइंट ये है कि ये प्री एम्प आपका ईक्यू का प्री एम्प भी हो सकता है, कंप्रेसर का प्री एम्प भी हो सकता है, and most of the times ये जो प्री एम्प होता है ये होता है मोनो, यानी कि आसान भाषा में ये आपका एक इनपुट और एक आउटपुट ही लेगा ऑडियो इंटरफेस का। और उसका सिंपल सा रीजन ये है कि जब भी हम रिकॉर्डिंग करते हैं, जब भी हम एक माइक यूज करते हैं, एक चैनल यूज करते हैं। हमारा जो ऑडियो सिग्नल होता है, हमारी जो ऑडियो होती है वो मोनो में होती है। इसके बाद प्रीएम्प के बाद आपका जो सिग्नल है, जो आपका आउटपुट है, जो आपके प्रीएम्प से निकला है, वो किसके इनपुट में जाएगा? वो इनपुट में जाएगा आपके ए टू डी कन्वर्टर के इनपुट में। सो, बड़े बड़े स्टूडियोज में आप लोग देखेंगे बड़े बड़े रैक्स होते हैं, बड़े बड़े कन्वर्टर्स, इंडिपेंडेंट कन्वर्टर्स यूज होते हैं, लगभग ढाई तीन लाख रुपए के कन्वर्टर्स आते हैं। और ये जो ए टू डी मैंने लिखा है इसका मतलब है एनालॉग टू डिजिटल, क्योंकि हमारी जो साउंड है इस वक्त वो एनालॉग फॉर्म में है, फिजिकल फॉर्म में है। चाहे वो मैं बात कर रहा हूँ या चाहे वो माइक के थ्रू ट्रैवल कर रही हो, अभी भी वो एनालॉग फॉर्म में है। क्यों? क्योंकि रीजन ये है कि अभी तक वो सिस्टम में गई नहीं, अभी तक वो सॉफ्टवेयर में गई नहीं, तो उसका डिजिटल में कन्वर्जन ही नहीं हुआ। सो बेसिकली आप लोग इसको इस तरह से भी देख सकते हैं कि जो मैंने प्री एम्प और एडी कन्वर्टर्स लिखे हैं, हम लोग होम स्टूडियोज में क्या करते हैं, इसकी जगह एक ही डिवाइस यूज करते हैं जिसको हम लोग बोलते हैं ऑडियो इंटरफेस। यानी कि जो आपका साउंड कार्ड है, नेक्स्ट टाइम आप लोग अपने साउंड कार्ड को यूज करें तो ये समझ जाएं कि वो इन दोनों चीजों का काम कर रहा है। बट ऑब्वियस सी बात है क्योंकि उसकी कॉस्ट कम होती है तो जाहिर सी बात है उसके प्रीएम्प की क्वालिटी और कन्वर्जन की क्वालिटी भी लो ही होगी। इसके बाद ए टू डी कन्वर्जन के बाद अब हमारा जो सिग्नल है वो सॉफ्टवेयर में जा चुका है, डिजिटल में कन्वर्ट हो चुका है। अब हम लोग क्या करेंगे, अब हम लोग जो हमारे कन्वर्टर का आउटपुट है वो किसके इनपुट में देंगे, हमारे हार्डवेयर के इनपुट में देंगे। से इन दिस केस हम लोग इसको हार्डवेयर नहीं बोलते, हम लोग थोड़ा सा इसको डिस्क्राइब करते हैं। मान लेते हैं ये हमारे EQ का रैक है, तो जो हमारा EQ है ये हार्डवेयर अब इस EQ में गया और अगेन इस EQ का जो आउटपुट है, मान लेते हैं ये वापस कन्वर्टर में जाने की बजाय ये एक और हार्डवेयर में जा रहा है। Because I am pretty sure आप लोगों ने देखा होगा बड़े-बड़े स्टूडियोज में बहुत सारे हार्डवेयर्स होते हैं, बहुत सारी पैचिंग की गई होती है। तो इसी रीजन की वजह से मान लेते हैं कि ये मेरा एक दूसरा हार्डवेयर है, कंप्रेसर का हार्डवेयर है। ये जो EQ है इसका आउटपुट जा रहा है मेरे कंप्रेसर के इनपुट में। यानी आसान भाषा में वही चीज हुई, हार्डवेयर का आउटपुट EQ के इनपुट में, EQ का आउटपुट कंप्रेसर के इनपुट में, कंप्रेसर का आउटपुट अगेन किसके इनपुट में जाएगा, या I am sure आप लोग गेस भी कर पा रहे होंगे, ये जाएगा अगेन हमारे साउंड कार्ड के इनपुट में। और इन दिस केस हम लोग साउंड कार्ड नहीं यूज कर रहे हैं क्योंकि प्रोफेशनल स्टूडियोज में कन्वर्टर्स अलग से होते हैं। तो अगेन ये जो सिग्नल है ये आपके इस बार डी टू ए कन्वर्टर में जाएगा। क्यों? क्योंकि अब सिग्नल डिजिटल से एनालॉग में वापस कन्वर्ट होगा और इसके इनपुट में जाने के बाद, एनालॉग में कन्वर्ट होने के बाद आपको पता ही है कि ये सिग्नल कहां पे जाएगा। ये सिग्नल जाएगा आपके स्पीकर्स में, जिनको हम लोग स्टूडियो में मॉनिटर्स बोलते हैं। एंड अगेन ये जो मॉनिटर्स है इनका आउटपुट कहां पे जाएगा, ये जाएगा हमारे कानों में, हमारे इनपुट में। So this was the basic signal flow जो मेरे को आप लोगों के साथ डिस्कस करना था, ताकि आप लोगों को एक क्लैरिटी मिले कि हार्डवेयर को हम कैसे कैसे यूज कर सकते हैं। होम स्टूडियोज के केस में तो मैंने आपको दिखाया था कि मिक्सिंग के वक्त कैसे यूज कर सकते थे। ऑल्दो अगर आप एक प्रीएम्प लेते हैं अपने होम स्टूडियो में तो भी आप लोग ये वाला सिग्नल फ्लो अप्लाई कर सकते हैं। बस डिफरेंस क्या होगा कि आपको कन्वर्टर सेपरेट लेने की जरूरत नहीं है। से फॉर एग्जाम्पल मैंने एक प्रीएम्प लिया जिसके अंदर मेरे पास EQ, compressor, de-esser है। तो फॉर एग्जांपल अगर मेरे को उसको कनेक्ट करना है अपने सॉफ्टवेयर के साथ तो जरूरी नहीं है कि मुझे एक अलग कन्वर्टर लेना पड़ेगा, मैं अपने साउंड कार्ड के साथ भी इस प्रीएम्प को कनेक्ट कर सकता हूं, बस आपके पास इनपुट और आउटपुट एक्स्ट्रा होने चाहिए। सो, अगर हम एक मोटी मोटी कैलकुलेशन करें, अगर हम एक बेसिक कैलकुलेशन करके देखें कि इस केस में हमें कितने इनपुट और आउटपुट चाहिए अगर हमें अपने हार्डवेयर को कनेक्ट करना है अपने सेटअप में, तो सबसे पहले एक इनपुट चाहिए हमें प्रीएम्प के लिए, एक आउटपुट चाहिए हमें प्रीएम्प के लिए, उसके बाद हमें EQ के लिए दो इनपुट्स चाहिए क्योंकि ये एक स्टीरियो EQ होगा मोस्ट प्रोबेबली, बिकॉज इसको आप मिक्सिंग में यूज कर रहे हैं। आपको दो आउटपुट चाहिए EQ के लिए, सेम आपको दो इनपुट चाहिए कंप्रेसर के लिए, एंड अगेन आपको दो आउटपुट चाहिए कंप्रेसर के लिए। तो अगर हम इसकी कैलकुलेशन करें तो लगभग दो, दो, चार, एक, पांच, आपको कम से कम पांच इनपुट और पांच आउटपुट चाहिए इनकेस अगर आपको hardware preamp, hardware EQ, hardware compressor use करना है। एंड इसमें आप लोगों को पता ही है कि हमें दो दो जोड़ना पड़ेगा क्योंकि अल्टीमेटली अगर आप हार्डवेयर प्रीएम्प यूज कर रहे हैं तो आपको माइक के भी पोर्ट्स चाहिए, आपको माइक भी कनेक्ट करना है। तो अगर मैं इसमें प्लस दो दो ऐड कर दूं तो मेरे पास सात इनपुट सात आउटपुट आता है, जो कि ऑब्वियसली अगर आप राउंड ऑफ करेंगे तो आपको एट इन एट आउट के बहुत सारे ऑडियो इंटरफेसेस मिल जाएंगे। सो आई होप आप लोगों को ये चीज समझ आई होगी, आप लोगों को ये Signal Flow समझ आया होगा। एंड हो सकता है कि आप लोगों को पहली बारी में ये चीजें क्लियर ना हुई हो, बिकॉज अल्टीमेटली मेरे को भी लगभग एक महीना लगा था ये चीजों को समझने में। तो मैं यही चीज आपको रिकमेंड करूंगा कि आप लोग इस वीडियो को सेव कर सकते हैं, आप लोग इस वीडियो को दोबारा देख सकते हैं। एंड इसके अलावा नेक्स्ट टाइम जब इस वीडियो को देखें तो सिर्फ इसको देखें ना, सिर्फ मेरे को सुने ना, बल्कि एक पेन पेपर लेके बैठे और साथ साथ वीडियो को पॉज करके खुद से इसको ड्रॉ करें एक पेपर पे, खुद से एक एक चीज को लिख के देखें। बिकॉज अल्टीमेटली हमेशा याद रखें कि जब भी आप किसी भी चीज को लिखते हैं, चाहे वो एक कॉन्सेप्ट हो, चाहे आप कुछ सीख रहे हो, या चाहे वो आपकी परेशानी भी क्यों ना हो, वो आधी चीज वहीं पे ही सॉल्व हो जाती है। So let me know in the comments कि आप लोगों को कैसा लगा ये लेक्चर और क्या आप ये ऑफलाइन एक्सपीरियंस बार बार लेना चाहेंगे, क्या आप लोगों को ऐसे थ्योरी लेक्चर्स पसंद आए। बिकॉज इनकेस अगर इस वीडियो पे अच्छा रिस्पॉन्स आता है तो मैं ऐसे और भी वीडियोस बनाऊंगा इस सेटअप में, ताकि आप लोग भी वो ऑफलाइन की फील ले पाए कि ऑफलाइन बैचेस में क्या क्या होता है। एंड इनकेस अगर Signal Flow से related कोई भी क्वेश्चन है, कोई भी डाउट है, तो उसको नीचे कमेंट कर दीजिएगा, बिकॉज आई नो कि आप में से मैक्सिमम लोगों के लिए टॉपिक नया होगा तो डाउट्स तो आएंगे ही। सो मुझे नीचे कमेंट्स में बताना and I try my best, जितने क्वेश्चंस को मैं आंसर कर सकूंगा उतने को करूंगा। सो अब अगर हमारा Signal Flow क्लियर ही हो गया है तो let's talk about the connections. अब चलते हैं प्रैक्टिकल में, जहां पे हम लोग हार्डवेयर को कनेक्ट करना सीखेंगे और प्रैक्टिकली अप्लाई करके देखेंगे कि हार्डवेयर की प्रोसेसिंग एग्जैक्टली कैसे की जाती है। So let's move to the studio for that.